हर गाड़ी को सर्विस की जरूरत पड़ती है, तो ऐसे में आपको भी ख्याल आया जरूर होगा कि अपनी गाड़ी की सर्विस कहाँ कराई जाए, घर के आसपास के मिस्त्री से या किसी Authorized service centre में जाकर। दोनों जगहों में काफी फर्क होता है। घर के आसपास का मिस्त्री आपकी जेब को राहत जरूर देगा, लेकिन हो सकता है कि काम में कमी आ जाए। वहीं दूसरी तरफ आप प्रोफेशनल से ये काम करवाते हो तो मानसिक शांति जरूर मिलेगी। और आज की इस वीडियो में हम इस बारे में ही बात करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। Local mechanics. जब आप एक नई और चमचमाती कार खरीदते हो तो उसके साथ आपको कई जिम्मेदारी भी निभानी पड़ती हैं, जैसे उसकी साफ सफाई, ऑयल और फिल्टर को चेंज करना आदि। लेकिन कार के मालिक इस सब जिम्मेदारियों से बचने के लिए अपने आसपास के मैकेनिक्स का सहारा लेते हैं। लेकिन क्या उन पर रेगुलर कार सर्विसिंग के लिए भरोसा करना चाहिए? जवाब है जी हाँ। Local mechanics regular car servicing देने के लिए अपनी तरफ से जितना बेहतर हो सके उतनी बेहतर सर्विस देते हैं, क्योंकि उन्हें एक बात अच्छे से पता है कि फायदा कहाँ है। अगर वो सर्विस खराब देते हैं तो कस्टमर दोबारा नहीं आएगा। और जब कार मालिक अपने आसपास के किसी मैकेनिक से अपनी गाड़ी का काम करवाता है और उसे सेटिस्फेक्शन भी मिलता है, तो वो उसके पास ज्यादातर गाड़ी के काम के लिए बार बार आता है। तो ऐसे में मैकेनिक भी कार के मालिक को अच्छा खासा डिस्काउंट या ऑफर भी देता है और साथ ही आप हर बार बेहतर डील के लिए उससे बात भी कर सकते हैं। लेकिन ऐसा कुछ आपको Authorized service centre में देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। और ज्यादातर लोकल मैकेनिक्स अपने काम में माहिर होते हैं, लेकिन कुछ नौसिखिए। और अगर आप ऐसे किसी मैकेनिक से अपनी गाड़ी का काम करवा रहे हो जिसे अपने काम की भी समझ नहीं है, तो समझ लो आपकी गाड़ी खतरे में है। Expert professionals. Authorise service centre में लोगों की भीड़ का दिखाई देने का सबसे बड़ा कारण वारंटी को मेंटेन करना है, क्योंकि अगर कार या उसके पुर्जे में कमी या डैमेज होता है तो आप वारंटी को क्लेम कर सकते हो। और प्रोफेशनल्स अपनी सभी कार का डेटाबेस मेंटेन रखते हैं, चाहे वो सर्विस कस्टमर को दी हो या डीलर को। और ऐसे कई उदाहरण हैं जिसमें Authorized service centre ने वारंटी देने से इनकार कर दिया, क्योंकि उन्होंने कार की सर्विस लोकल गैराज या कहीं और करवाई हो। इसलिए यही सलाह दी जाती है, जब तक गाड़ी या उसके पुर्जे वारंटी में है तब तक सर्विस Authorized service centre में ही जाकर करवानी चाहिए, ना कि कहीं और। ऐसा करने से गाड़ी में किसी तरह का डैमेज या रिपेयर को Authorized service centre वाले सही कर देंगे, वो भी सिर्फ कार के जेन्युइन पार्ट्स। इसलिए आपको इस बात की कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। और Authorized service centre के जो मैकेनिक्स हैं वो अपने काम में एक्सपर्ट हैं, नौसिखियों का तो सवाल ही नहीं उठता, जिन्हें अच्छे से पता होता है कि समस्या को कैसे हल करना है। फाइनल कंक्लूजन। इस सब के बाद आपको पता चल गया होगा कि आपको अपनी गाड़ी के काम के लिए कहाँ जाना चाहिए, Authorized service centre या लोकल मैकेनिक्स के पास। फैसला आपका है। लेकिन इस बात का भी जरूर ध्यान रखें, जिस लोकल मैकेनिक के पास आप अपनी गाड़ी के काम के लिए जा रहे हो, क्या उसके पास वो सभी स्पेशल टूल, मशीन और उनकी अच्छी नॉलेज है? अगर वाकई ऐसा है तो आप अपनी गाड़ी का काम वहां करवा सकते हो और ये मशीन और स्पेशल टूल गाड़ी के काम को बड़ी ही सफाई और बेहतरीन ढंग से फिक्स कर देंगे। लेकिन अगर वो मिस्त्री गाड़ी का काम कोई भी स्पेशल टूल और मशीन के बजाय हाथ से करता है तो आपको काम में कमी और वो शार्पनेस ना मिल पाए जो कि इन स्पेशल टूल और मशीन को इस्तेमाल करने से मिलती है। एग्जाम्पल के तौर पर कुछ लोग टायर को हाथ से खोलते हैं और wheel की alignment करने के लिए धागे का इस्तेमाल करते हैं, जबकि आज के समय में टायर खोलने के लिए टायर चेंजर और wheel की alignment के लिए 3D wheel alignment market में मौजूद है और इसी तरह बाकी दूसरे कामों के लिए भी मशीन्स मौजूद हैं जिनकी एक्यूरेसी काफी ज्यादा होती है जो कि हाथ से नहीं मिल सकती। इसलिए अगर आप Authorized service centre के बजाय लोकल वर्कशॉप में अपनी गाड़ी का काम करवा रहे हो तो देख लें क्या उसके पास वो सभी इक्विपमेंट है या नहीं, उसके बाद ही वहां से अपनी गाड़ी का काम करवाएं। हम भी आपको यही सलाह देंगे, जब तक कि कोई चीज वारंटी में है तब तक आपको Authorized service centre में ही जाना चाहिए। उसके बाद जैसा आपको सही लगे, मतलब तो बेहतर सर्विसिंग से है। तो we hope आपको पता चल गया होगा कि आपको अपनी गाड़ी के काम के लिए कहां जाना चाहिए, Authorized service centre या लोकल मैकेनिक्स के पास। और आपको TechFanatics चैनल पर vehicle maintenance and automobile equipments related videos मिलती रहेंगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। और अगर आपके मतलब का कंटेंट हमारे चैनल पे मिलता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।